नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। बीएसपी सांसद Danish ali के खिलाफ बीजेपी सांसद रमेश बिधूड़ी की टिप्पणी पर बिहार के मंत्री तेज प्रताप यादव ने कहा कि सरकार को संसद में ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करने वाले सांसद की सदस्यता रद्द करनी चाहिए। उन्हें ऐसी भाषा का इस्तेमाल करने का कोई अधिकार नहीं है। एक और सांसद के खिलाफ यह पूरी तरह से निंदनीय है। लोग बीजेपी के व्यवहार का देख सकते हैं और वे कैसे देश को तोड़ने और भाई भाई को आपस में लड़ाने की कोशिश कर रहे हैं। उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए और मामला दर्ज किया जाना चाहिए। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने खालिस्तानी आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या का आरोप भारत पर लगाकर नया विवाद खड़ा कर दिया है। वह पूरी तरह से खालिस्तान आतंकियों के समर्थन में खड़े नजर आ रहे हैं। बता दें, कनाडा में भारत के खिलाफ माहौल बनाने में पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई का बड़ा हाथ है। खालिस्तानियों को शह देने की साजिश वाया पाकिस्तान रची जाती है। ऐसे में यह बिल्कुल साफ है कि भारत के खिलाफ बयान में पीएम ट्रूडो सिर्फ एक मोहरा है। अब असली खलनायक बेनकाब हो चुके हैं। One nation one election की संभावनाओं को तलाशने को लेकर बनाई गई पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता वाली कमेटी की बैठक दिल्ली में शनिवार की सुबह ग्यारह बजे हुई। इसमें इसके रोड मैप को लेकर चर्चा की गई। मीटिंग में रामनाथ कोविंद के अलावा गृह मंत्री अमित शाह, केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन मेघवाल, लॉ सेक्रेटरी और अन्य लोग शामिल हुए। केंद्र सरकार ने लोकसभा, राज्य विधानसभा, नगर निकायों और पंचायतों के चुनाव एक साथ कराने के मुद्दे पर सिफारिश करने के लिए दो सितंबर को आठ सदस्यीय उच्च स्तरीय समिति गठन करने का नोटिफिकेशन जारी किया गया था। विदेशी दौलत के मामले में भारत को लगातार दूसरे हफ्ते बड़ा झटका लगा है। देश का विदेशी मुद्रा भंडार 15 सितंबर को समाप्त सप्ताह में करीब बहत्तर सौ करोड़ रुपए कम हुआ। दूसरी फॉरेन असेट्स में भी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। इससे अलग गोल्ड रिजर्व में भी गिरावट देखने को मिली है। वास्तव में सप्ताह में देशी निवेशकों ने अपना पैसा बाजारों से निकाला है। दूसरी तरफ कच्चे तेल के दाम में इजाफा होने से भारत को डॉलर ज्यादा खर्च करना पड़ रहा है। यही वजह है कि भारत की विदेशी मुद्रा में गिरावट देखने को मिली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज शनिवार तेईस सितंबर को दिल्ली में सुबह दस बजे विज्ञान भवन में इंटरनेशनल वकील कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन किया। इस दौरान पीएम नरेंद्र मोदी ने वहां जनसभा को भी संबोधित किया। उसके बाद पीएम नरेंद्र मोदी आज वाराणसी के दौरे पर गए। यहां उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी। pm modi के वाराणसी दौरे की बात करें तो वहां अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम की नींव रखने के अलावा उन्होंने पूरे उत्तर प्रदेश में लगभग एक हजार एक सौ पंद्रह करोड़ रुपए की लागत से बने सोलह अटल आवासीय विद्यालयों का भी उद्घाटन किया। महंगाई से परेशान आम जनता के लिए राहत भरी खबर है। केंद्र सरकार ने कहा है कि गेहूं के बढ़े दाम और आटे की कीमत को नियंत्रित करने के लिए कई कदम उठाए गए हैं। इन कदमों से महंगाई पर काफी हद तक ब्रेक भी लगा है। केंद्र सरकार की माने तो उसने महंगाई पर लगाम लगाने के लिए ओपन मार्केट में अठारह दशमलव शून्य नौ लाख टन गेहूं बेचा है। इससे मार्केट में गेहूं की उपलब्धता बढ़ गई है, जिससे कीमतों में गिरावट आई है। केंद्र सरकार ने ई नीलामी के माध्यम में खुले बाजार में अठारह दशमलव शून्य नौ लाख टन गेहूं बेचा है। संयुक्त राष्ट्र महासभा को संबोधित करते हुए पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने अनवारुल हक काकड़ ने वैश्विक शक्तियों से भारत के रणनीतिक और पारंपरिक हथियारों पर प्रतिबंध की मांग भी की। उन्होंने दावा किया कि पाकिस्तान अपने सभी पड़ोसियों से शांतिपूर्ण संबंध चाहता है, हालांकि हकीकत इसके ठीक उलट है। उन्होंने मीठा बोलते हुए कहा कि विकास शांति पर निर्भर करता है। पाकिस्तान दुनिया में सबसे कम आर्थिक रूप से एकीकृत क्षेत्र में स्थित है। पाकिस्तान का मानना है कि क्षेत्र एक साथ विकसित होते हैं, इसलिए उनका भारत सहित सभी पड़ोसियों के साथ शांतिपूर्ण और उत्पादक संबंधों की इच्छा रखता है।
लोकसभा के विशेष सत्र में भाजपा सांसद रमेश विधुरी की अमर्यादित बयान पर विपक्ष ने तीखा निंदा किया है। उन्होंने बसपा सांसद पर अपशब्दों की बौछार कर दी। लोकसभा अध्यक्ष ने उनके इस अमर्यादित बयान को सदन की कार्यवाही से हटाने का निर्देश दिया है। बावजूद इसके यह सवाल अब आम है कि कानूनी संरक्षण की आड़ में आखिर कब तक सांसद विधायक अपशब्दों की बौछार करते रहेंगे और क्यों ऐसा करने वाले विधुरी पहले संसद सदस्य नहीं हैं। भारत की ग्रोथ दुनिया में सबसे ज्यादा तेज है। जी बीस के बाद से पूरी दुनिया को भारत की इकोनॉमिक ताकत का एहसास हो चुका है। दुनिया के कुछ देशों को छोड़ दिया जाए तो हर कोई भारत के साथ कारोबार करना चाहता है। दुनिया की ऐसी कोई कंपनी या बैंक नहीं जो अपने निवेश को बढ़ाना नहीं चाहती। बता दें कि दुनिया की सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट कंपनी और बैंकर जेपी मॉर्गन ने भारत के सरकारी बांड को अपने इमर्जिंग मार्केट इंडेक्स में शामिल करने का ऐलान किया है। इसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि भारत को सस्ता कर्ज मिल सकेगा और तीस अरब डॉलर यानी दो दशमलव पाँच शून्य लाख करोड़ रुपए का निवेश भी मिल सकता है। भारत कनाडा का विवाद दिन पर दिन गर्माता जा रहा है, लेकिन कनाडा को भारत से पंगा लेना काफी महँगा पड़ने वाला है। दरअसल कनाडा की इकोनॉमी में भारत के स्टूडेंट्स की अकेले हिस्सेदारी चार दशमलव नौ अरब डॉलर की है। ऐसे में भारत के सिर्फ फैसले पर से ही कनाडा को झटका लग सकता है और देश की दो दशमलव दो ट्रिलियन जीडीपी वाली इकोनॉमी गिर सकती है। कनाडा की इकोनॉमी में भारत का अहम रोल और वो भारत के भरोसे ही चल रही है। ऐसे में भारत के प्रतिबंध लगाने से कनाडा को झटका लगेगा। सरकार ने चीनी के दाम को बढ़ने से रोकने के लिए कई कदम उठाए हैं। केंद्र सरकार ने चीनी के बढ़ते दामों को काबू में करने के लिए इसकी स्टॉक लिमिट भी घोषित करने का निर्देश दिया है। यानी कि दाल और गेहूँ के बाद अब व्यापारी दुकानदार तय लिमिट से ज्यादा चीनी का स्टॉक नहीं कर पाएँगे। अगर वे ऐसा करते हुए पाए जाते हैं तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है। जानकारी के मुताबिक केंद्र ने चीनी के होलसेलर व्यापारियों और खुदरा कारोबारियों को हर हफ्ते चीनी का स्टॉक घोषित करने का आदेश दिया है। बीते दिन पटना के सिविल कोर्ट में पेशी होने के बाद मनीष कश्यप के द्वारा जेल में हो रहे कारनामों का खुलासा करते हुए कहा गया कि जेल के अंदर जेल प्रशासन के द्वारा ही नशीले पदार्थ, गोली, पिस्टल भी पहुंचाए जाते हैं। वहीं मुझे नशेड़ियों के बीच रखा जाता है जिससे मेरा सिर दर्द करता है। उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि मेरे खिलाफ केस हो सकता है, लेकिन मैं छह महीने तक चुप रहा, पर अब मैं किसी से डरने वाला नहीं हूँ। उन्होंने कहा कि मेरे दादाजी ने चीन से लड़ाई लड़ी, मेरे पिता फौजी है, पाकिस्तान से युद्ध लड़े, मैं चाला चोर का बेटा नहीं हूँ कि डर जाऊंगा। बीते दिन माकपा महासचिव सीताराम येचुरी राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से बिहार की राजधानी पटना में स्थित राबड़ी आवास पर मुलाकात की। बता दें कि सीताराम येचुरी के द्वारा लालू प्रसाद से हुई मुलाकात की जानकारी एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर दी गई है। उन्होंने एक पोस्ट शेयर किया, लिखा है कि आज दोपहर सीपीआई विधानमंडल दल के नेता अजय कुमार के साथ लालू जी और राबड़ी देवी से उनके पटना स्थित आवास पर मुलाकात की। यह सुनिश्चित करने से संबंधित मुद्दों पर चर्चा की गई कि महागठबंधन राज्य की सभी चालीस लोकसभा सीटों पर जीत हासिल करे। निज्जर की हत्या में भारत की संलिप्तता के कनाडा के आरोपों पर चीन का सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स भी लगातार खबरें प्रकाशित कर रहा है। चीन की सत्ताधारी कम्युनिस्ट पार्टी का मुखपत्र समझे जाने वाले ग्लोबल टाइम्स ने अपनी हालिया रिपोर्ट में कटाक्ष करते हुए कहा है कि भारत कनाडा तनाव ने अमेरिका के लिए धर्म संकट की स्थिति पैदा कर दी है। अखबार का कहना है कि चीन को बैलेंस करने के लिए भारत अमेरिका के काम का है, कनाडा नहीं, इसलिए वो खुलकर भारत की आलोचना करने से पीछे हट रहा है।
नीट पीजी की परसेंटाइल शून्य करने के मामले में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया का कहना है कि परसेंटाइल हटाने की सीधा असर मेडिकल कॉलेज में खाली पड़े सीटों पर होगा। इन्हें भरने के लिए सरकार ने परसेंटाइल की शर्त को हटाया है। इसका मतलब यह नहीं है कि कोई भी छात्र सीधे कॉलेज जाकर प्रवेश पा सकता है। परसेंटाइल की शर्त हटने का मतलब है कि जब तक सीट नहीं भरेगी तब तक काउंसलिंग जारी रहेगी। कोई भी मेडिकल कॉलेज अपने स्तर पर सीधे प्रवेश नहीं दे सकता। लैंड फॉर जॉब मामले में दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव, पत्नी राबड़ी देवी, डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव समेत सत्रह लोगों को समन जारी कर चार अक्टूबर को कोर्ट में पेश होने का आदेश जारी किया है। इस मामले पर बीजेपी के राज्यसभा सांसद और पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी ने कहा है कि रेलवे की नौकरी के बदले जमीन लिखवाने के मामले में उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव सहित सत्रह लोगों के विरुद्ध आरोप पत्र दायर होने के बाद उन्हें अब इधर उधर की बात करने के बजाय सभी मुद्दों पर बिंदुवार जवाब देना चाहिए। जदयू अध्यक्ष ललन सिंह इस मामले में आरोपियों के विरुद्ध इतने पुख्ता सबूत सीबीआई को उपलब्ध करा चुके हैं कि इनमें से कोई सजा पाने से बच नहीं सकता। भारत में पहली बार आयोजित हो रही मोटो जीपी रेस के पहले दिन ही एक बड़ा विवाद हो गया है। उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा में स्थित बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट में आयोजित हो रही इस मोटर बाइक रेस में शुक्रवार 22 सितंबर को प्रैक्टिस सेशन के दौरान टीवी स्क्रीन पर भारत का गलत नक्शा चला दिया गया, जिसने सनसनी फैला दी और इसको लेकर बवाल हो गया। दर्शकों ने रेस के ब्रॉडकास्टर की इस गलती को पकड़कर सोशल मीडिया पर पोस्ट किया, जिससे हंगामा खड़ा हो गया। विवाद बढ़ने पर मोटो जीपी की ओर से आधिकारिक बयान जारी कर भारत से माफी मांगी गई और इसे किसी तरह के राजनीतिक बयान की जगह एक गलती बताया। गौतम गंभीर आईपीएल 2023 में लखनऊ सुपर जायंट्स के मेंटर थे, लेकिन अब ऐसा माना जा रहा है कि गौतम गंभीर आईपीएल 2024 से पहले लखनऊ टीम को छोड़ सकते हैं। वहीं टीम इंडिया के पूर्व खिलाड़ी अब कोलकाता नाइट राइडर्स टीम के मुख्य कोच बन सकते हैं, ऐसा खुद केकेआर टीम के कप्तान नीतीश राणा का मानना है। नीतीश राणा ने इस बात की जानकारी सोशल मीडिया के जरिए दी है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने शुक्रवार को अंडर 19 विश्व कप 2024 के पूर्ण कार्यक्रम की घोषणा की। टूर्नामेंट 13 जनवरी से 4 फरवरी तक श्रीलंका में होगा, जिसमें कुल 16 टीमें हिस्सा लेंगी। खेल के इस महाआयोजन में कुल 41 मैच होंगे। क्षेत्रीय योग्यता मार्गों के माध्यम से विश्व कप स्थान अर्जित करने वाली पांच टीमें नामीबिया, नेपाल, न्यूजीलैंड, स्कॉटलैंड और संयुक्त राज्य अमेरिका है। भारत भारत जिसने वेस्टइंडीज में 2022 संस्करण में जीत हासिल की, एक दिन बाद 14 जनवरी को आर प्रेमदासा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में 2020 के विजेता बांग्लादेश के खिलाफ अपने ताज की रक्षा शुरू करेगा। खालिस्तानी आतंकवादी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या को लेकर भारत और कनाडा विवादों में उलझे हुए हैं। इसी बीच नाटो अटलांटिक संधि संगठन में अमेरिकी स्थायी प्रतिनिधि जूलियन स्मिथ ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि नाटो परमाणु अपसार, समुद्री सुरक्षा, साइबर सुरक्षा और जलवायु जैसे मुद्दों पर भारत के साथ बातचीत करने के लिए तैयार है। उन्होंने यह भी कहा कि यूरो अटलांटिक गठबंधन नाटो में शामिल होने के लिए भारत पर कोई दबाव नहीं डाला जाएगा। राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने 10 खालिस्तान समर्थकों की तस्वीरें जारी की है, जो कथित तौर पर अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में भारतीय वाणिज्य दूतावास पर हमले में शामिल थे। समाचार एजेंसी पीटीआई के मुताबिक इन खालिस्तान समर्थकों को पकड़ने में आम जनता की मदद मांगते हुए एजेंसी ने आरोपियों के खिलाफ तीन अलग अलग पहचान और सूचना के लिए अनुरोध नोटिस जारी किया है। एजेंसी ने उनके बारे में महत्वपूर्ण जानकारी मांगी है, जिससे उनकी गिरफ्तारी हो सके।
उत्तराखंड हाईकोर्ट ने बुधवार को राज्य के जोशीमठ में हुए भूस्खलन पर रिपोर्ट सार्वजनिक न करने के लिए प्रदेश की पुष्कर सिंह धामी सरकार की आलोचना की। टाइम्स ऑफ इंडिया के अनुसार मुख्य न्यायाधीश विपिन सांघी और जस्टिस आलोक कुमार वर्मा की पीठ ने कहा, हमें कोई कारण नहीं दिखता कि राज्य को विशेषज्ञों द्वारा तैयार की गई रिपोर्टों को गुप्त रखना चाहिए और जनता के सामने इसका खुलासा नहीं करना चाहिए। अदालत ने आगे कहा कि असल में उक्त रिपोर्टों के प्रसार से जनता को महत्वपूर्ण जानकारी मिलेगी और जनता को यह भरोसा होगा कि राज्य ऐसी स्थिति से निपटने के लिए गंभीर है। संयुक्त राष्ट्र में भारतीय मिशन की प्रथम सचिव पटेल गहलोत ने शुक्रवार को पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री अनवर उल हक काकड़ के भाषण के बाद जवाब देने के अधिकार का प्रयोग करते हुए कहा, दुनिया के सबसे खराब मानवाधिकार रिकॉर्ड वाले देश के रूप में खासकर अल्पसंख्यक और महिलाओं के अधिकारों के मामले में पाकिस्तान के लिए अच्छा होगा कि वह दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र पर उंगली उठाने से पहले अपना घर दुरुस्त कर ले। मणिपुर सरकार ने शुक्रवार रात हथियार लूटने वाले लोगों को 15 दिनों के भीतर हथियार जमा करने की चेतावनी दी, अन्यथा उनके खिलाफ सख्त कानूनी कदम उठाए जाएंगे। मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह के कार्यालय से एक विज्ञप्ति जारी की गई है, जिसमें कहा गया है कि राज्य भर में किसी भी व्यक्ति या समूह द्वारा रखे गए सभी अवैध हथियारों को तुरंत शुक्रवार से पंद्रह दिनों की अवधि के भीतर जमा कर दिए जाने चाहिए। बयान में कहा गया है कि पंद्रह दिनों के बाद केंद्र और राज्य दोनों के सुरक्षा बल हथियारों को बरामद करने के लिए पूरे राज्य में व्यापक तलाशी अभियान चलाएंगे। आईसीसी वनडे वर्ल्ड कप 2023 को लेकर तैयारियां जोरों पर है। सभी टीमें इस खिताब को अपने नाम करने के लिए कमर कस चुकी है, लेकिन पाकिस्तान टीम अभी भी वीजा पर ही अटकी है। वर्ल्ड कप के दौरान पाकिस्तान टीम को भारत आने के लिए अभी तक वीजा नहीं दिया गया है। पाकिस्तान के अलावा अन्य सभी टीमों को भारत का वीजा मिल चुका है, लेकिन पाकिस्तान अभी तक वीजा ही मांग रहा है। इससे पाकिस्तानी टीम को बड़ा झटका लग सकता है। एक तरफ आज यानी कि 23 सितंबर को राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर की जयंती है, तो वहीं दूसरे ओर बीते दिन उनके बड़े बेटे केदारनाथ सिंह का दिल्ली एम्स में इलाज के दौरान पचासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। वहीं इस पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा ट्वीट कर लिखा गया है कि राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी के बड़े पुत्र एवं साहित्यकार केदारनाथ सिंह जी का निधन दुखद। स्वर्गीय केदारनाथ सिंह जी का अपनी जन्मभूमि सिमरिया से विशेष लगाव था। उनके निधन से साहित्य जगत को अपूर्णीय क्षति हुई है। दिवंगत आत्मा की चीर शांति के लिए ईश्वर से प्रार्थना। पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव मिहिर कुमार सिंह की ओर से आदेश जारी कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार सरकार की ओर से नियमों में बदलाव करते हुए अब अगर मुखिया ग्राम पंचायत में किसी भी कारण से 30 दिन तक गैर हाजिर रहता है तो उनके बदले उप मुखिया स्वतः कार्यभार संभाल लेंगे, यानी कि मुखिया बदल जाएंगे। बता दें कि पहले यह अवधि साठ दिनों की थी, जिसे अब घटाकर तीस दिन कर दिया गया है। इस संबंध में एससीएस द्वारा सभी जिला पदाधिकारी एवं जिला पंचायती राज पदाधिकारी को पत्र भेज दिया गया है। कैट परीक्षा के लिए इस बार रिकॉर्ड तोड़ आवेदन आए हैं। कॉमन एडमिशन टेस्ट के लिए तीन लाख से ज्यादा स्टूडेंट्स ने आवेदन किया है, जो कि पिछले वर्षों से मुकाबले कहीं ज्यादा है। इस संबंध में कैट के संयोजक प्रोफेसर संजीत सिंह ने मीडिया से बातचीत में कहा कि इस साल कैट परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन पहली बार इतिहास में सबसे अधिक हुए हैं। कभी भी परीक्षा के लिए तीन लाख का आंकड़ा पार नहीं हुआ। इस साल कुल संख्या में पचहत्तर हजार आवेदनों की वृद्धि हुई है। यह साल दर साल अपने आप में एक रिकॉर्ड है।
सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स, जिसे पहले ट्विटर कहा जाता था, कि भारत और दक्षिण एशिया के पॉलिसी हेड समीरन गुप्ता ने इस्तीफा दे दिया है। इससे भारत में आगामी आम चुनावों से पहले एक्स के बड़े अधिकारी का इस्तीफा माना जा रहा है, वो भी तब जब एक्स कंटेंट हटाने को लेकर भारत सरकार के साथ अदालती कार्यवाही में उलझी हुई है। गुप्ता के लिंक्डइन प्रोफाइल के अनुसार वे एक्स के लिए भारत के सबसे सीनियर एम्प्लॉय थे। उन पर प्रमुख कंटेंट रिलेटेड पॉलिसी इश्यू और नए पॉलिसी डेवलपमेंट्स में कंपनी की पोजीशन को डिफेंड करने की जिम्मेदारी थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली के विज्ञान भवन में अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किया। इस दौरान pm modi ने सभी को संबोधित भी किया। उन्होंने कहा कि इंटरनेशनल लॉयर्स कॉन्फ्रेंस भी वसुधैव कुटुंबकम की भावना का प्रतीक है। देश की आजादी की लड़ाई में वकीलों की एक बड़ी भूमिका रही थी। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी देश के पहले राष्ट्रपति और उन पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और संविधान को बनाने वाले डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी वकील ही थे। बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने 23 और 24 सितंबर को न्यायिक व्यवस्था में उभरती चुनौतियों विषय पर अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन का आयोजन किया है। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स पर लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोहम्मद सकीर हुसैन, अनवर करीम खान, बाबूलाल मरांडी, आयुषी रानी, मोहम्मद फहीम, रंजीत कुमार झा, नौसद अंसारी, अंशुप्रिया, अर्जुन राम। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, भारतीय क्रिकेट टीम में आपका पसंदीदा खिलाड़ी कौन है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।